Hello friends, welcome back to my channel. मेरी आज की रेसिपी है अष्टमी और नवमी में माता को भोग चढ़ाने के लिए जो सूखा काला चना और सूजी का हलवा बनाया जाता है, उसकी परफेक्ट रेसिपी। ये रेसिपी अगर पसंद आता है, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए देख लेते हैं आसान तरीके से सूखा काला चना और सूजी का दानेदार हलवा कैसे बनाया जाता है। देखिए कितना परफेक्ट बना है, इसका टेक्सचर देख सकते हैं सूजी का। तो चलिए शुरू करते हैं ये रेसिपी। सूखा काला चना बनाने के लिए इधर मैंने आधा कप काला चना ले लिया है और इसको अभी अच्छे से धो लेंगे। तीन चार बार इसको रगड़ कर अच्छे से धो लिया है। अभी इसको पानी में भिगो कर रख देंगे पूरे रात के लिए। मॉर्निंग में ये जब फूल जाए इसको बॉईल करेंगे। तो इधर मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें चने को डाल देंगे। अभी इसमें पानी डालेंगे ताकि ये अच्छे से भीग जाए और इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अभी ढक्कन को बंद करके हाई फ्लेम में एक सीटी आने देंगे। उसके बाद फ्लेम को मीडियम करके सात से आठ सीटी लगाएँगे या फिर जब तक चना बॉयल ना हो जाए तब तक इसको बॉयल कर लेंगे। तो प्रेशर को अपने आप मैंने रिलीज़ होने दिया, उसके बाद ओपन कर लिया है। तो देखिए ये अच्छे से गल गया है, ये अच्छे से गल जाना चाहिए। तो अभी इसको साइड में रखते हैं। इधर मैंने एक पैन में दो टेबलस्पून जितना सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हो। इधर मैंने हाफ़ टी स्पून जीरा डाल दिया है। जीरा को अच्छे से भून लेंगे। जीरा जब भून जाए तभी इसमें हींग ऐड कर देंगे दो पिंच जितना। इधर मैंने एक चॉप किया हुआ हरी मिर्ची ले लिया है और एक टेबलस्पून जितना अदरक का पेस्ट लिया है। अदरक अदरक को आप चॉप करके भी डाल सकते हो। इसको थर्टी सेकेंड तक चलाते हुए भून लेंगे। इधर मैंने थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दिया है क्योंकि इसमें सूखे मसाले जाएगा, नहीं तो मसाला जल जाएगा। वन टीस्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर डाला है, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ़ टी स्पून आमचूर का पाउडर डाला है। इससे एक खट्टापन आएगा जो बहुत ही अच्छा लगेगा। और वन फोर्थ टी स्पून मैंने डाला है गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर देंगे ताकि मसाला जो है अच्छे से भून जाए। इसको चलाते हुए ऑयल सेपरेट होने तक भून लेंगे। देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। अभी इसमें चना ऐड कर देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। चने में ऑलरेडी नमक है तो बिल्कुल थोड़ा सा ऐड कीजिएगा। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये सूखा काला चना बनेगा तो इसमें ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। हाफ़ कप जितना इधर मैंने पानी ऐड कर दिया है। थोड़ा सा इसको ढककर कुक करेंगे ताकि चने के अंदर भी मसाले का फ्लेवर्स चला जाए। तो इसको मैंने ढक दिया है, पाँच से सात मिनट इसको बॉईल कर लिया है। ये रेडी है, अभी इसमें थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल दिया है और एक बार इसको मिक्स कर लेंगे। तो सूखा काला चना बिल्कुल रेडी है, बहुत झटपट रेडी हो गया है। तो अभी हलवा को रेडी करेंगे। हलवे में कुछ ड्राई फ्रूट्स जाएगा तो ड्राई फ्रूट्स को पहले भून लेंगे। तो उसके लिए इधर मैंने एक टीस्पून घी ले लिया है और चॉप किया बादाम लिया है आठ से दस और काजू भी आठ से दस ले लिया है। ड्राई फ्रूट्स सब कोई भी डाल सकते हो। पहले काजू और बादाम को भून लेंगे। जब काजू और बादाम थोड़ा सा भुन जाए तभी इसमें किशमिश ऐड करेंगे, क्योंकि किशमिश नहीं तो जल जाएगा एक साथ अगर ऐड करेंगे। देखिए अच्छे से ये फ्राई हो गया है, किशमिश गुब्बारे जैसे फूल गया है। तो अभी इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप ड्राई फ्रूट्स को चाहे तो बिना भुने भी ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर घी में थोड़ा सा रोस्ट करके डालेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी इसी पैन में मैंने एक कटोरी जितना सूजी ले लिया है। आप कटोरी या कप कोई भी चीज़ से नाप कर ले सकते हैं। एक कटोरी सूजी के लिए आधा कटोरी घी जाएगा। पहले एक टीस्पून भूनने के ड्राई फ्रूट्स भूनने के टाइम डाला था और एक चम्मच जितना घी बचाकर बाकी का घी अभी इधर मैंने ऐड कर दिया है। तो इसको चलाते हुए भूनना है ताकि सारे जो सूजी है वो इवनली कलर आए, नहीं तो फिर एक जगह पर डार्क, एक जगह पर लाइट ऐसे आ जाएगा। तो इसको मैंने चलाते हुए अच्छे से भून लिया है। अभी इसमें पानी ऐड करेंगे। एक कटोरी सूजी के लिए तीन कटोरी पानी आप ऐड कीजिएगा तो ये इनफ रहेगा। थोड़ा सा मैंने सॉल्ट भी ऐड किया है। सॉल्ट ऐड करने से कोई भी मीठी चीज़ में मिठास जो है वो बढ़ जाता है, तो थोड़ा सा ज़रूर ऐड करें। इसको मैंने ढककर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में रखा था। तो देखिए सूजी जो है सारा पानी सोख कर लिया है। तो अभी इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी इधर मैंने थ्री फोर्थ कप ऐड किया है। आप एक दो चम्मच कम या ज़्यादा कर सकते हो। सब कुछ मैंने एक ही कटोरी से नाप कर लिया है, तो मेज़रमेंट मैंने जैसे बताया है वैसा ही रखे। इधर मैंने ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर दिया है। अभी इसको चलाते हुए कुक करेंगे ताकि चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। पाँच मिनट तक मैंने इसको चलाकर कुक कर लिया है। ये ऑलमोस्ट रेडी है। लास्ट में इसमें जो एक टेबलस्पून जितना घी बचा कर रखा था वो ऐड करेंगे। फिर से इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। ये हमारा हलवा भी रेडी हो चुका है। इसको पूरी के साथ सर्व किया जाता है, हलवा और सूखा काला चना। तो ये अष्टमी और नवमी का जो खास प्रसाद है, इसको ज़रूर ट्राई करें। अगर पसंद आए रेसिपी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं मिलूँगी एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।